ठंड से बचने के लिए कमरे में अंगीठी जलाकर सो रही थी तीन बहनें, ऑक्सीजन कमी के चलते दो की मौत। गोला गोरखपुर के बड़हलगंज कोतवाली क्षेत्र के ग्राम मझवलिया में कमरे में अंगीठी जलाकर एक ही कमरे में तीन बहनें सो गई थीं। रात में अंगीठी के धुएँ से कमरे में का ऑक्सीजन खत्म हो जाने के कारण जिससे तीन में से दो बहनों की मौत हो गई, वहीं एक की हालत काफी गंभीर बनी हुई है। ऑक्सीजन खत्म होने से हुआ हादसा। गाँव में अवधेश प्रसाद की तीन पुत्रियाँ 20 वर्षीय प्रतिमा, 18 वर्षीय अंतिमा व 17 वर्षीय निधि रविवार की रात एक कमरे में कोयले की अंगीठी जलाकर सो गई, जिसके कारण दो बहनों अंतिमा और निधि की मौत हो गई। तीसरे की हालत गंभीर, प्रतिमा का बड़हलगंज के निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है। पुलिस ने पंचनामा बनाकर दोनों के शव परिजनों को सौंप दिया। गोला पुलिस की तत्परता से मिला बीस हजार का मोबाइल। गोला गोरखपुर। गोला क्षेत्र के रहीम खान पुत्र मोहम्मद हुसैन कोहड़ी बुजुर्ग अपने घर से गोपालपुर जा रहे थे कि रास्ते में साईजोत तिराहा पर उनकी मोबाइल ओप्पो, जिसकी कीमत लगभग बीस हजार रुपये है, रास्ते में गिर गई। घर गए तो पता चला मोबाइल कहीं गिर गया, बहुत खोजे नहीं मिला। उसी दौरान गश्त से वापस आ रहे गोला थाने पर उपनिरीक्षक राजेश यादव व उपनिरीक्षक आलोक राय की नज़र गिरी हुई मोबाइल पर पड़ी। उसके बाद पता कर थाने पर बुलाकर रहीम के भाई वजीर आलम उर्फ लड्डू पुत्र मोहम्मद हुसैन को सौंप दिया गया। गोला में सपा किसान भाइयों के हक के लिए करती रहेगी संघर्ष राजेश। गोला किसानों द्वारा अपनी मांगों के लिए किए जा रहे धरना प्रदर्शन के समर्थन में सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर गांव-गांव समाजवादी पार्टी चिल्लूपार के विधानसभा अध्यक्ष राजेश यादव के नेतृत्व में पदयात्रा निकाली गई, जो गोला विकास खंड के ग्राम सभा बरहद से शुरू होकर आसपास के गाँव का भ्रमण करते हुए नरहन गाँव में आकर पदयात्रा समाप्त हुई। पदयात्रा में सपा कार्यकर्ताओं ने सरकार विरोधी नारे लगाते और किसान भाइयों इस विरोधी बिल व हित के लिए लोगों को जागरूक करते हुए चल रहे थे। इस अवसर पर प्रमुख रूप से अश्वनी मौर्य, अशोक मौर्य, राकेश यादव, उमेश कुमार कनौजिया, मुकेश कुमार मौर्य, रमानंद कनौजिया, आकाश मौर्य, रामजन्म मौर्य सहित आदि लोग मौजूद रहे।
ग्रामीणों ने गगहा ब्लॉक पर धरना दिया। गगहा ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले ग्राम सभा पाजूपार के प्रधानमंत्री आवास के रिपोर्ट में धांधली का आरोप लगाते हुए ग्रामीणों ने गगहा ब्लॉक पर धरना दिया। ग्राम प्रधान रोहित कुमार ने बताया कि पात्र लाभार्थियों को प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए चिन्हित किया गया था, किंतु शासन द्वारा पाजूपार के सभी पात्र ग्रामवासियों के नाम पाँच पाँच एकड़ भूमि दिखाया गया है, जो बिल्कुल ही गलत है, जिससे ग्रामीणों में आक्रोश है। मामले को संज्ञान में लेते हुए बीडीओ अनिल सिंह ने ग्रामवासियों को दो दिन का समय देते हुए उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया। बेलीपार में अर्जुन जायसवाल की गैंगस्टर एक्ट में किया गिरफ्तार। बेलीपार थाना क्षेत्र के डवरपार निवासी ग्राम प्रधान अर्जुन जायसवाल की गैंगस्टर एक्ट में बांसगांव में बेलीपार एवं बांसगांव की संयुक्त टीम द्वारा गिरफ्तारी किया गया है। शराब माफिया के रूप में दर्ज मुकदमे में गैंगस्टर एक्ट की कार्रवाई उनके खिलाफ बेलीपार, बांसगांव कैंट सहित कई थानों में मुकदमा दर्ज है। हवन यज्ञ कर जगत कल्याण व विश्व शांति की सलामती की की गई कामना। बड़हलगंज उद्योग व्यापार मंडल व जनसेवा संस्था के सदस्यों ने जगत कल्याण व विश्व शांति के लिए उपनगर के चरण पादुका कुटी स्थित शिव मंदिर के हवन कुंड में हवन यज्ञ कर सलामती की की गई कामना। उद्योग व्यापार मंडल अध्यक्ष श्रीकांत सोनी व जनसेवा संस्था अध्यक्ष महेश उमर के नेतृत्व में दो दर्जन से अधिक लोगों ने हवन पूजन किया। इस अवसर पर डॉक्टर सुनीता सिंह, सुनील मोदनवाल, अनिरुद्ध पटवा, हरिश्चंद्र सोनी, शिवम गुप्ता, गंगा तिवारी, सोनू छोटू शुक्ल, संतोष मधेसिया, विजय सोनी, छोटू यादव, विजय सोनी, जानकी आदि मौजूद रहे। बारानगर सरयू नहर पर बनी पटरी कटी, पानी से खेत बने तालाब। गोला क्षेत्र के अतरौरा रानीपुर में ग्राम सभा बारानगर सरयू तट से निकली सरयू नहर की मुख्य शाखा की दक्षिण वाली पटरी बीएसएबी इंटर कॉलेज के पीछे टीचर कॉलोनी में सुबह अचानक पानी के बहाव ने तोड़ दिया, जिससे सैकड़ों एकड़ भूमि जलमग्न हो गया, जिससे नहर के किनारे बसे लोगों का आना जाना दूभर हो गया है। ग्रामीणों ने नहर टूटने की सूचना उप जिलाधिकारी गोला राजेंद्र बहादुर को दिया तो उन्होंने नहर पंप के जेई को सूचना देकर नहर पंप को बंद करा दिया, लेकिन पानी का बहाव अब भी जारी है।
गगहा स्वास्थ्य उपकेंद्र पर मनाया गया परिवार नियोजन दिवस। विकास खंड गगहा में स्थित स्वास्थ्य उपकेंद्र समय थान भीटी पर मनाया गया परिवार नियोजन दिवस। परिवार नियोजन की विस्तृत जानकारी देते हुए सीएचओ बबीता पासवान ने बताया कि परिवार नियोजन में सरकार द्वारा विभिन्न प्रकार की सुविधाएं दी जा रही हैं। इस अवसर पर निर्मला तिवारी, सरिता देवी, कमलेश सिंह, बिंदु देवी, आंगनबाड़ी, सुमन तिवारी, प्रमिला यादव, दाई पानकली सहित आदि लोग मौजूद रहे।
गोड़सरी ने बंकुर को हराकर फाइनल में किया प्रवेश। गोला क्षेत्र के ग्राम सरम परवरपार में यदुवंशी क्रिकेट क्लब के तत्वाधान में चल रहे मैच बंकुर और गोड़सरी के टीम के बीच सेमीफाइनल मैच खेला गया। मैच में बंकुर की टीम टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया और खेलते हुए तिहत्तर रन बना करके ऑल आउट हो गई। इस अवसर पर रमानंद यादव, प्रधान पद प्रत्याशी रामसेवक यादव, शंभू यादव, पिंटू यादव, लालू यादव, संजय यादव, भरत यादव, जनार्दन यादव, गोधन यादव, दीवान यादव, भोले यादव आदि लोग मौजूद रहे।
केवटली गांव के ही लड़कों ने पुरानी रंजिश को लेकर मोबाइल व 500 नकद छीने, खजनी थाने पर की शिकायत। खजनी क्षेत्र के गांव केवटली निवासी मणिरत्नम पुत्र रामदास लगभग साढ़े बारह बजे अपने मोबाइल में पैसा डलवाकर घर वापस आ रहा था। गांव के ही तीन लड़कों ने जैसे ही युवक गांव के खड़ंजे पर पहुंचा, गांव के ही तीन लड़कों ने शेष बचा पैसा पाँच सौ रुपया व मोबाइल लेकर मारपीट कर भाग गए। 112 नंबर पर सूचना भी दी गई, लेकिन काफी देर तक गाड़ी मौके पर नहीं पहुंची। रामदास ने बताया, हम मोबाइल में पैसा डलवाने के लिए अपने पुत्र को दिया था, साथ लेकर थाने पर आवेदन दिए। थाने पर कह दिया गया आज इतवार के दिन मुलाहिजा नहीं होता है, कल आइए, कल मुलाहिजा कराकर मुकदमा लिखा जाएगा। पीड़ित तहरीर देकर घायल अवस्था में ही वापस चला गया। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र प्रभारी प्रदीप त्रिपाठी खजनी ने दूरभाष पर बताया, इतवार को भी हमारे केंद्र पर मुलाहिजा का कार्यक्रम किया जाता है। अगर कुछ देर के लिए कोई डॉक्टर उपलब्ध नहीं रहता है तो दूरभाष पर उसको बुलवाकर घायलों का मुलाहिजा किया जाता है। मनकापार में निकला अजगर, ग्रामीणों की मदद से वन विभाग ने किया रेस्क्यू। बेलघाट ब्लॉक के ग्राम मनिकापार टोला जमीन बिशुनपुरा में एक अजगर निकलने की सूचना जंगल की आग की मालिंद क्षेत्र में फैल गई। ग्राम प्रधान अरुण कुमार दुबे व स्थानीय लोगों की सूचना तत्काल को संज्ञान में लेकर रेंज अधिकारी खजनी देवेंद्र कुमार के निर्देशन में सूरज शर्मा, वन दरोगा रामसभा यादव, कोलम ओझा वनकर्मी मौके पर पहुंचकर एवं ग्रामीणों के सहयोग से अजगर को रेस्क्यू किया गया है।